Hello friends, welcome to Knowledge Hub. दोस्तों, आज हम जानेंगे आलू के कुछ घरेलू उपायों के बारे में। आलू में विटामिन सी बहुत होता है, इसको मीठे दूध में भी मिलाकर पिला सकते हैं। आलू को छिलके सहित गर्म राख में भुनकर खाना सबसे अधिक गुणकारी है, या इसके छिलके सहित पानी में उबालकर खाएं। पानी जिसमें आलू उबाले गए हों को न फेंकें, बल्कि इसी पानी में आलूओं की सब्जी बना लें। इस पानी में मिनरल और विटामिन अधिक होते हैं। अम्लता या एसिडिटी की शिकायत में जिन बीमारियों के पाचनांग में अम्लता या खट्टापन की अधिकता है या खट्टी डकारें आती है और वायु अधिक बनती है, उनके लिए गर्म गर्म राख या रेत में भुना हुआ आलू बहुत लाभदायक है। भुना हुआ आलू गेहूं की रोटी से आधी देर में पच जाता है और शरीर को गेहूं की रोटी से भी अधिक पौष्टिक प्रदान करता है। सूखे आलू में 8.5% प्रोटीन होता है, जबकि सूखे चावलों में 6.7% प्रोटीन होता है। इस प्रकार आलू में अधिक प्रोटीन पाया जाता है। त्वचा की झुर्रियों को दूर करने में आलू का उपयोग। सर्दी में ठंडी सूखी हवाओं से हाथों की त्वचा पर झुर्रियाँ पड़ने पर कच्चे आलू को पीसकर हाथों पर मलें, इससे झुर्रियाँ ठीक हो जाएंगी। गठिया की शिकायत होने पर आलू का उपयोग। चार आलू सेंक कर छिलके उतार कर नमक मिर्च डालकर नित्य खाएं, इससे गठिया ठीक हो जाती है। खुजली होने पर कच्चे आलू का रस लगाएं या कच्चे आलू की चटनी पीसकर इसे लेप करें। कच्चे आलू का रस चौथाई कप में इतना ही पानी मिलाकर नित्य दो बार पीने से काफ़ी लाभ होता है। और मुहासों की शिकायत होने पर आलू उबालकर छिलके छीलकर इसके छिलकों को चेहरे पर रगड़ें, इससे मुहासे ठीक होते हैं। सूजन होने पर कच्चे आलू सब्जी की तरह काट लें। जितना वजन आलूओं का हो उसके डेढ़ गुणे पानी में उसे उबालें। जब केवल एक गुना पानी रह जाए तो उस पानी से चोट आई सूजन वाले अंगों को धोएं और इसका सेक करें। इससे सूजन में काफ़ी लाभ होता है। Okay friends, thanks for watching this video.